Welcome to zero Se Genius Tak। आज के एक और नए स्पेशल वीडियो Quiz test में आपसे पूछे जाएंगे gk gs के 50 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो Quiz test को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका एक छोटा सा test भी होगा, नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, किस अनुच्छेद के अनुसार भारत राज्यों का संघ होगा? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत राज्यों का संघ होगा? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 1 के अनुसार। Question number 2, plastic money किसे कहा जाता है? प्लास्टिक मनी किसे कहा जाता है? एसएससी exam में यह सवाल आया था। answer हो जाएगा option number A, credit card को। क्वेश्चन नंबर 3, भारत सर्वाधिक विदेशी मुद्रा किस पदार्थ के आयात पर खर्च करता है? भारत सर्वाधिक विदेशी मुद्रा किस पदार्थ के आयात पर खर्च करता है? answer हो जाएगा option number C, petroleum. Question number 4, Jatra किस राज्य का लोक नृत्य है? ये सवाल हाल ही के exam में आया था। जतरा किस राज्य का लोक नृत्य है? answer हो जाएगा option number C, Paschim Bengal. Question number 5, Bharat में सर्वाधिक सोने के सिक्के किस वंश के शासकों ने जारी किए? भारत में सर्वाधिक सोने के सिक्के किस वंश के शासकों ने जारी किए? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त वंश के शासकों ने। क्वेश्चन नंबर 6, वाकर कप किस खेल से संबंधित है? ये भी सवाल एसएससी exam में आया था। वाकर कप किस खेल से संबंधित है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गोल्फ से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 7, अकबर ने बुलंद दरवाजा कहाँ बनाया था? अकबर ने बुलंद दरवाजा कहाँ बनवाया था? ये सवाल एसएससी, सॉरी, एनटीपीसी exam 2021 में आया था, रेलवे exam 2021 में ये आया था। बुलंद दरवाजा अकबर ने कहाँ बनवाया था? answer हो जाएगा option number B, Fatehpur Sikri में, फतेहपुर सीकरी में। क्वेश्चन नंबर 8, चीनी यात्री फाह्यान किसे दरबार में चीनी यात्री फाह्यान किसके दरबार में आया था? चीनी यात्री फाह्यान किसके दरबार में आया था? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। क्वेश्चन नंबर नाइन, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाई जाती है? ये सवाल भी हाल ही के exam में आया था। विश्व पर्यटन दिवस कब मनाई जाती है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 27 सितंबर को। क्वेश्चन नंबर टेन, विक्टोरिया झील से कौन सी नदी निकलती है? कनाडा और अमेरिका के बॉर्डर लाइन पे स्थित है। विक्टोरिया झील से कौन सी नदी निकलती है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी विक्टोरिया झील से निकलती है। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, कौन सा देश भारत का लघु रूप कहलाता है? कौन सा देश भारत का लघु रूप कहलाता है? छोटा रूप। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मॉरिशस। बहुत सस्ता कंट्री है, आपको कभी मौका मिले तो यहाँ जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह, पंचतंत्र के लेखक कौन है? पंचतंत्र के लेखक कौन है? पंचतंत्र के लेखक कौन है? एसएससी के सभी सेक्शन में हर लगभग ये सवाल आ चुका है। पंचतंत्र के लेखक कौन है? answer होगा option number C, Vishnu Sharma. आगे सवाल है, सेना को वेतन देने की प्रणाली का विधान किसने शुरू किया? यह भी सवाल हाल ही के exam में आया था। सेना को वेतन देने की प्रणाली का विधान किसने शुरू किया? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर चौदह, अहिल्याबाई कहाँ की रानी थी? अहिल्याबाई कहाँ की रानी थी? अहिल्याबाई कहाँ की रानी थी? और इन्होंने भारत के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर की स्थापना करी थी अहिल्याबाई। और ये कहाँ की रानी थी? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, मालवा की रानी थी, मालवा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा कौन था? दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा कौन था? answer है ऑप्शन नंबर बी, बाजीराव प्रथम। क्वेश्चन नंबर सोलह, संसार में मीठे पानी का सबसे बड़ी झील कौन सी है? संसार में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, सुपीरियर झील लेक। आगे सवाल है, कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? answer हो जाएगा option number D, vitamin B twelve में कोबाल्ट पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह, डायनामाइट में मुख्य रूप से किसका प्रयोग किया जाता है? डायनामाइट में मुख्य रूप से किसका प्रयोग किया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन का इस्तेमाल किया जाता है। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नाइट्रोग्लिसरीन का इस्तेमाल डायनामाइट में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य कितने वर्षों के अंतराल पर अवकाश ग्रहण कर लेते हैं? राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य कितने वर्षों के अंतराल पर अवकाश ग्रहण कर लेते हैं? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, दो वर्षों के अंतराल पर। आगे सवाल है, संसद की दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? संसद की दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, लोकसभा के अध्यक्ष। आगे सवाल है, चमगादड़ किस प्रकार की प्राणी है? चमगादड़ किस प्रकार की प्राणी है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्तनधारी। आगे सवाल है, बादल किसके बने होते हैं? बादल किसके बने होते हैं? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी और <laughs> answer होगा ऑप्शन नंबर सी, जल के बूंदों के बने होते हैं। बादल किसके बने होते हैं? जल की बूंदों के बने होते हैं। फिर कमेंट मत करिएगा अवतल दर्पण बादल, ये कोई कनेक्शन नहीं है। answer होगा बादल किसके बने होते हैं? answer होगा जल की बूंदों के बने होते हैं। आगे सवाल है, शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? ये भी सवाल exam में टपका था, शुंग वंश। answer हो जाएगा option number B, Pushyamitra Shunga थे। शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? पुष्यमित्र शुंग। क्वेश्चन नंबर आगे, राजतरंगिणी के लेखक कौन हैं? राजतरंगिणी के लेखक कौन हैं? सही answer होगा ऑप्शन नंबर डी, कलहन। आगे सवाल है, निम्न में से कौन सा कवि अंधा थे? कौन सा कवि अंधा थे? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सूरदास। आगे सवाल है, कौन सा खेल इस समूह का सदस्य नहीं है? कौन सा खेल इस समूह का सदस्य नहीं है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कबड्डी। क्योंकि समूह के बारे में पूछा गया है तो कबड्डी एक ऐसा गेम है, यहाँ पे बॉल का इस्तेमाल नहीं होता है, फिजिकली खेला जाता है। बाकी सब आप देख लो, बॉल का इस्तेमाल किया जाता है। आगे सवाल है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, दिल्ली। आगे सवाल है, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय किसका सूत्र वाक्य है? ये सवाल एनटीपीसी exam में आया था। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। answer हो जाएगा option number C, All India Radio का सूत्र वाक्य है। answer हो जाएगा ऑल इंडिया रेडियो। आगे सवाल है, किस दिन भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सॉरी उनतीस अगस्त को मेजर ध्यानचंद जी के जन्म जयंती पर मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को। क्वेश्चन नंबर तीस, मोहिनी अट्टम नृत्य शैली निम्न में से किस राज्य में लोकप्रिय है? मोहिनी अट्टम नृत्य शैली निम्न में से किस राज्य में लोकप्रिय है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, केरल। आगे सवाल है, शतरंज की कौन सी गोटी सीधे चलती है किंतु तिरछी मार करती है? चलती सीधी है लेकिन तिरछी मार करती है। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सैनिक, जिसे प्यादा भी बोला जाता है। प्यादा को सैनिक, सैनिक को प्यादा चेस गेम में बोला जाता है। आगे सवाल होगा, भारत के पर्यावरण विभाग की स्थापना कब हुई? भारत के पर्यावरण विभाग की स्थापना कब हुई? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1980 ईस्वी में। आगे सवाल है, exam वॉरियर्स के लेखक कौन हैं? exam वॉरियर्स के लेखक कौन हैं? आपको तो पता है, श्री नरेंद्र मोदी जी। answer होगा option number A, Shri Narendra Modi. आगे सवाल है, मालगुडी डेज किस भारतीय लेखक के कार्यों पर आधारित है? मालगुडी डेज किस भारतीय लेखक के कार्यों पर आधारित है?
answer हो जाएगा option number C, R K Narayan. आगे सवाल है, किस देश ने विदेशी फिल्मों की श्रेणी में आज तक अधिकतम ऑस्कर पुरस्कार जीते हैं? किस देश ने विदेशी फिल्मों की श्रेणी में आज तक अधिकतम ऑस्कर पुरस्कार जीते हैं? answer होगा ऑप्शन नंबर ए, इटली। आगे सवाल है, शिवशंकर प्रसाद चौरसिया का संबंध किस खेल से है? शिवशंकर प्रसाद चौरसिया का संबंध किस खेल से है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोल्फ। आगे सवाल है, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण किसके द्वारा हुआ है? सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण किसके द्वारा हुआ है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत और रूस के द्वारा। आगे सवाल है, एनटीपीसी की स्थापना कब हुई थी? एनटीपीसी की स्थापना कब हुई थी? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1975 ईस्वी में। आगे सवाल है, निम्नलिखित में से भारत की बारहमासी नदी प्रणाली कौन सी है? आपको समझ आता है बारहमासी नदी का मतलब? बारहमासी नदी का मतलब होता है कि उस नदी में बारह मास पानी हो, मतलब पूरे टाइम पानी से भरा हो। बारहमासी नदी का मतलब यही होता है। तो क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से भारत की बारहमासी नदी प्रणाली कौन सी है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, सिंधु नदी। इसमें बारह मास पानी रहती है। आगे सवाल है, लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच सौ बावन। आगे सवाल है, निम्न में से पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है? निम्न में से पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है? answer हो जाएगा option number C, vitamin C. Question number बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिल या मांद में रहता है? निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिल या मांद में रहता है? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, खरगोश। आगे सवाल है, अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम क्या है? अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम क्या है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लाइका। आगे सवाल है, 2020 में पुरुषों का फ्रेंच ओपन पुरस्कार किसने जीता? 2020 में पुरुषों का फ्रेंच ओपन पुरस्कार किसने जीता? answer होगा option number B, Rafael Nadal ने। आगे सवाल है, पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? answer होगा ऑप्शन नंबर सी, सोनार। आगे सवाल है, निम्नलिखित में से क्या आयरन का एक समृद्ध स्रोत है? निम्नलिखित में से क्या आयरन का एक समृद्ध स्रोत है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पालक। आगे सवाल है, किस देश का राष्ट्रीय पशु पवित्र गाय है? किस देश का राष्ट्रीय पशु पवित्र गाय है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नेपाल। आगे सवाल है, प्रतिवर्ष विश्व छात्र दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? विश्व छात्र दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? answer होगा ऑप्शन नंबर ए, महान आत्मा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जन्मदिन पर। कब विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है? 15 अक्टूबर को। आगे सवाल है, हंटर आयोग की स्थापना का क्या कारण था? हंटर आयोग की स्थापना का क्या कारण था? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने के लिए हंटर आयोग की स्थापना की गई। आगे सवाल है, चंद्रगुप्त मौर्य पाटलिपुत्र में पैदा हुआ था, हुए थे, जो अब डैश में स्थित है। चंद्रगुप्त मौर्य पाटलिपुत्र में पैदा हुए थे, जो अब डैश में स्थित है। answer होगा ऑप्शन नंबर डी, बिहार में स्थित है। आगे सवाल है, झारखंड का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ये सवाल पिछले 50 क्वेश्चंस वाले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिए थे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। answer है ऑप्शन नंबर बी, 15 नवंबर को, क्योंकि इसकी स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुआ था। आपके लिए एक सवाल है, बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? यदि आप राइट answer बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट answer. तो आप हमारे साथ रेगुलर रहिए, आपको बहुत फायदे होंगे। बाकी आप coaching school, tuition, self study जो भी करते हैं करते रहिए। तो मिलता है फिर अगले वीडियो में। Quiz test आप जरूर टेलीग्राम में यूज करिए, इस्तेमाल करिए, खेलिए, आपको बहुत फायदे होंगे। वहाँ पे आपको करंट अफेयर्स मिल जाएंगे, साइंस मिलेंगे, ऑल मिक्सअप चलते रहता है। कुछ टाइम बाद वहाँ ये Quiz को स्टार्ट करा जाएगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ जा करके आप चैनल को चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में Quiz test में। जय हिंद, जय भारत।